अगर गांधी जी ने आंदोलन घर में किया होता तो क्या हम आजाद भारत देश में इस तरह की बकवास करते होते? नहीं, क्योंकि आंदोलन करा ही जाता है सड़क पर। शाहीन बाग कभी बंद नहीं हुआ। शाहीन बाग ने जनता कर्फ्यू का समर्थन किया, संवैधानिक काम किया। लेकिन अब हम लोग सड़क पे ही हैं, सड़क एक्वायर नहीं करेंगे क्योंकि हम पे ही कंडीशन थोपा गया है।
शाहीन बाग के प्रोटेस्ट को बंद हुए फिलहाल दस महीने से ज़्यादा का वक्त गुजर रहा है और उस प्रोटेस्ट को लेकर के जिस तरह से तनाज़ा खड़ा हुआ, विवाद खड़ा हुआ, तमाम तरह के जानकारियां सामने आई, लोग उससे बहुत ही बखूबी तरह से वाकिफ़ हैं। और इसी इशू पर बात करने के लिए शाहीन बाग के ही प्रोटेस्टर्स हैं डॉक्टर कनीज़ फातिमा। हम इनसे बात करेंगे इस पूरे मसले को लेकर के। आ, फातिमा जी, क्या कहेंगी, अब तो मान लीजिए फार्मर्स के भी प्रोटेस्ट चल रहे हैं, तो आप लोग अब ये प्रोटेस्ट वगैरह दोबारा शुरू करने पे कोई विचार कर रही हैं?
जी, फर्स्ट ऑफ ऑल कहना चाहूंगी thank you आपको कि आपने ये बोलने का मौका दिया। अब प्रोटेस्ट जो मोर देन 80 बिल्स आए हैं वो तो पूरे भारत की जनता के खिलाफ है। समझिए कि एक ऐसा जहर लेके आई है सरकार कि पिएगा इंडिया तो जिएगा इंडिया, कह रहे हैं कि सबको ये कानून, ये लड्डू है, ये राबड़ी है, ये बर्फी है, आप लो ले लो सब, ये ले लो, ये आपके लिए कानून है, ये दलित के लिए कानून है, ये महिला के लिए कानून है, ये मुसलमान के लिए कानून है, किसान के लिए, मजदूर के लिए, सबके लिए कानून लाए हो, मगर किसी के भी हित में नहीं है।
जी नहीं, नहीं, आप बोलिए।
इनफैक्ट पूरे भारत का ये सर्वनाश करेगा ये कानून। तो मैं कहना चाहती हूँ कि जो कुछ लेना नहीं चाहती है जब जनता जनता कंफर्टेबल है बगैर कानून के, तो आप वापस ले लो। शाहीन बाग ये चाहते हैं। और हर एक के लिए तो हर एक कम्युनिटी के लिए आप कानून लाए हो, तो ये तो अब जन आंदोलन बन गया, सबके लिए खिलाफ है और सब लोग एक साथ प्रोटेस्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट के खिलाफ। अब गवर्नमेंट को सोचना होगा कि मुट्ठी भर जो चंद पूंजीपति लोग हैं, कारपोरेटर या लुटेरे जो देश विरोधी, उनके साथ रहना है, या पूरी देश की जो वेल विशर लोग हैं, जो देशभक्त लोग हैं, सड़क पे आंदोलन कर रहे हैं, उनके साथ उनको फैसला लेना।
नहीं, वो तो वो तो वो तो, वो तो खैर एक अलग ही बात है। जैसे कि फार्मर्स ने अपना प्रोटेस्ट जारी रखा, कंटिन्यू जारी रखा, उनके पास लीडर्स भी हैं, फेस भी हैं। और जब शाहीन बाग की बात आती थी तो शाहीन बाग में लोग कहते थे कि हमारा कोई फेस नहीं है, जो भी बात करना दादियों से बात किया जाए। तो एक बड़ी नाकामी के तौर पे हम लोग इसे देख रहे थे, क्योंकि जब तक लीडर नहीं रहेगा तब तक तो किसी भी प्रोटेस्ट का कोई मतलब नहीं रहेगा। अब चूंकि दस महीने ज्यादा वक्त का वक्त गुजर चुका है, क्या आप लोग फिर से शुरू करना चाहती हैं या शुरू करने जा रही हैं?
कि शाहीन बाग कभी बंद नहीं हुआ। 22 तारीख को जनता कर्फ्यू हुई, उसके बाद संडे हुआ, कंटिन्यू कर दिए इन्होंने लॉकडाउन, और शाहीन बाग ने जनता कर्फ्यू का समर्थन किया, संवैधानिक काम किया। क्योंकि लॉकडाउन में महामारी में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि जब महामारी का वक्त आए तो आप घरों में बंद हो जाओ, दूसरे को भी अपने घर नहीं आने दो और खुद भी किसी के घर नहीं जाओ। तो हमने समर्थन किया, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि प्रोटेस्ट बंद हुआ है। हम लोग लगातार दो सौ चौरासी दिन प्ले कार्ड डाले हैं, ऑनलाइन रजिस्ट करे हैं, ऑनलाइन जो आई रजिस्ट
नहीं, वो तो वो तो वो तो डिजिटल तरीके की बात है ना, जो एक फिजिकली लोग प्रोटेस्ट करते हैं।
हाँ, डिजिटल डिजिटल प्रोटेस्ट हुआ, लेकिन अब हम लोग सड़क पे ही हैं। हम लोग जगह जगह मतलब अपना जो विरोध दिखा रहे हैं सरकार को या जो हमारे खिलाफ हैं लोग, जो हमारे भर दिए गए थे प्रोटेस्ट को खराब करने के लिए, उनको ये गतिविधि दिखाई जा रही है कि शाहीन बाग अभी जिंदा है। शाहीन बाग पहले भी काले कानून के खिलाफ था और सीएए को रद्द करने के लिए पहले भी बैठा था। अब भी गतिविधि है हमारी, हम लोग काम कर रहे हैं।
तो, तो क्या जिस सड़क को लेकर, जिस सड़क पर जो है आप लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू किया था, उसी सड़क पर आप लोग करना करना शुरू करेंगी या कोई और कोई मखसूस खास जगह होगा?
नहीं, कोर्ट का जजमेंट आ गया है हमारे लिए, जिन्होंने सीएए को रिजेक्ट करने के लिए प्रोटेस्ट किया था उनके लिए सख्ती है कि वो सड़क एक्वायर नहीं कर सकते। बट मैं कहना चाहती हूँ सुप्रीम कोर्ट से भी, वैसे जो भी है सुप्रीम कोर्ट को थैंक यू कहना चाहूंगी, जाए अच्छा फैसला आया हमारे लिए या बुरा फैसला आया, लेकिन सारी दुनिया अभी जो पूरा भारत कहिए इनफैक्ट कि सड़क पे बैठी हुई है, तो आंदोलन हो ही रहा है हमारे लिए।
नहीं नहीं नहीं, नहीं प्रोटे, प्रोटेस्ट वगैरह तो सड़क पर ही होता है, अब घर के अंदर तो होता नहीं।
तो हम लोग हाँ हाँ घर के अंदर
अभी फार्मर्स जो कर रहे हैं वो भी प्रोटेस्ट सड़क पर ही है। इससे पहले जो भी प्रोटेस्ट होते थे वो सड़क पर ही होते थे, चाहे फार्मर्स को लेकर के जे, जेपी आंदोलन आप देख लीजिए, चाहे अन्ना हजारे का आंदोलन देख लीजिए, चाहे आप जो रेप के अगेंस्ट जो भी आंदोलन किए गए, ये सब तो सड़क पर ही थे।
बिल्कुल
तो कहने का मतलब कि कोई जगह आप लोग चुन रही हैं, मान लीजिए कि अगर शाहीन बाग की सड़क को आप नहीं बाधित करना चाहेंगी, रोकना नहीं चाहेंगी, जंतर मंतर या कोई और भी जगह?
हाँ, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं कहती कहना चाहती हूँ गवर्नमेंट से भी और सुप्रीम कोर्ट से भी कि अगर गांधी जी ने आंदोलन घर में किया होता तो क्या हम आजाद भारत देश में इस तरह की बकवास करते होते? नहीं कर रहे होते, क्योंकि आंदोलन करा ही जाता है सड़क पर कि मैं, मेरा जो आक्रोश है, जनता का आक्रोश है, वो गवर्नमेंट देखे और उसकी मांग पूरी हो। बट ऐसा हुआ नहीं, अनफॉर्चुनेटली हम सड़क एक्वायर नहीं करेंगे क्योंकि हम पे ही कंडीशन थोपा गया है। हम लोग जंतर मंतर रामलीला मैदान में करेंगे, बट करना तो है। सीएए भी जब तक रद्द नहीं होगा ये आंदोलन, जन आंदोलन चलता रहेगा सबके साथ। और मोर देन जितने भी कानून है सारे कानून एक साथ वापस कर ले सरकार।
नहीं, कहने का जी नहीं, माँ दादियां वो तो चाहती हैं, वो तो वो तो वो तो वजाहिर है, वो तो सब देख रहे हैं।
शाहीन बाग की माँ दादियां यही चाहती है।
कोई डेट, कोई तारीख, कोई वक्त कोई मुकर्रर किया गया है आप लोगों की तरफ से या अभी सब कुछ प्लान करना बाकी है?
सर ऐसे टीवी पे मीडिया पे तो कह नहीं सकते, हमारे पहले भी मुकर्रर थे। और दादी का जहां तक बात है, मैं यही कहना चाहूंगी कि पुलिस इस तरह से लोगों को तंग करती है तो दादी को शाहीन बाग के प्रोटेस्टर ने समझा कि तिरानवे पंचानवे साल की दादी को पुलिस पकड़ के क्या करेगी, इस वजह से उनको हम लोगों ने रोल मॉडल बनाया। तो हमारी बातें हैं ऐसी, लेकिन हम बिल्कुल ऐसा सेंसिटिव क्रिटिकल चीज आपसे अभी शेयर नहीं कर सकते, प्लीज।
तो अभी वो शेयर नहीं कर सकते, लेकिन इनकी तैयारी है इन लोगों की कि मतलब शाहीन बाग की तर्ज जो शाहीन बाग शुरू किया गया था प्रोटेस्ट को सीए के अगेंस्ट, वो दोबारा शुरू किया जाएगा, लेकिन फिलहाल अभी कोई वक्त मुकर्रर नहीं है। इंतजार होगा कि वो सीए प्रोटेस्ट क्या Farmer Protest के से ज्यादा बड़ा होगा या उससे कम होगा और वो कितना असरदार होगा। नई दिल्ली से शम्स तबरेज़, Times Mail.